सहज मार्ग के अभ्यासियों को प्रणाम। आज का हमारा विषय है सहज मार्ग रहनी। हम सब अभ्यासी काफ़ी समय से सहज मार्ग का अभ्यास कर रहे हैं, लेकिन जो प्रगति हमें मिलनी चाहिए वो प्रगति हमें नहीं मिल पा रही है। तो इसका मुख्य कारण क्या है? सहज मार्ग पद्धति को समझने के लिए बाबूजी ने तीन चीज़ें बनाई। सूर्योदय से पहले पूजा, शाम के समय सफाई और रात के समय सोने से पहले प्रार्थना, और उसके बाद सतत स्मरण। हम सब ये बातें जानते हैं, लेकिन हम ये बातें मानते नहीं हैं। जानना और मानना, इन दोनों के बीच में एक पर्दा होता है, जिसे कि हम विश्वास कहते हैं। अगर पूर्ण रूप से हमें सहज मार्ग पद्धति पर विश्वास हो जाए तो हम उसे मानना भी आरंभ कर देते हैं और बाबूजी की बताई हुई पद्धति का पूर्ण रूप से पालन करना आरंभ कर देते हैं। लेकिन ज़्यादातर देखा गया है, अभ्यासी सहज मार्ग पद्धति को जानते तो हैं, लेकिन वो विश्वास नहीं है और वह मानते नहीं हैं। बाबूजी की बताई हुई पद्धति का पूर्ण रूप से वह पालन नहीं करते हैं। तो ये विश्वास पैदा कैसे होता है? विश्वास पैदा होता है हमारी विवेक शक्ति से। बाबूजी ने स्पष्ट रूप से कहा है, जब हम सहज मार्ग पद्धति का अभ्यास करते हैं तो सर्वप्रथम हमारे अंदर वैराग उत्पन्न होता है और उसके बाद हमारी विवेक शक्ति खुलती है और यही विवेक शक्ति सहज मार्ग में हमारा विश्वास पैदा करती है। एक बार अगर हमें सहज मार्ग पद्धति पर विश्वास हो जाए तो हम जानने के बाद इस पद्धति को मानते भी हैं। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा? हमें एक अबोध बालक बनना पड़ेगा। जैसा हम जानते हैं, एक तीन चार साल का बच्चा पूर्ण रूप से अबोध होकर अपने माता-पिता पर आश्रित होता है। उसी प्रकार सहज मार्ग पद्धति का पालन करते हुए हमें ये विश्वास होना चाहिए कि बाबूजी इस पद्धति के माध्यम से हमें भूमा के अनंत सागर को पार कराकर उसका साक्षात्कार कराएंगे। ये विश्वास जब हमारे अंदर पैदा हो जाएगा तो हम एक अबोध बालक की तरह इस पद्धति का पूर्ण रूप से पालन करने लगेंगे। जब तक हम अबोध नहीं होते हैं तब तक हम अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करते हैं और बुद्धि का इस्तेमाल करने का मतलब है मेरा अहम। इसी कारण से हमें जो प्रगति मिलनी होती है वो प्रगति नहीं मिल पाती है।
तो सहज मार्ग पद्धति में हमें जानना और मानना, इन दोनों के विश्वास को पैदा करना होगा और वो विश्वास पैदा होगा हमारी विवेक शक्ति खुलने के बाद। इसलिए मैं सबसे ये आग्रह करूंगा कि जितने भी अभ्यासी हैं, अबोध होकर इस पद्धति का पालन करें और सुबह सूर्य उदय से पहले पूजा, शाम के समय सफाई और रात को सोने से पहले बाबूजी का ध्यान करते हुए पूर्ण रूप से समर्पित होते हुए प्रार्थना कीजिए। जब यह सीढ़ी पार हो जाती है, उसके उपरांत हमें बाबूजी के सतत स्मरण में रहना आरंभ करना चाहिए और धीरे-धीरे बाबूजी हमें एक वृत्त से दूसरे वृत्त पार कराते हुए, हमारे अहम को सोलह वृत्त में पार कराते हुए उसको पूर्णता अस्तित्व में लय कर देते हैं। तो हमें अपने विश्वास को जगाना है और जो जानना है उसको मानना है और पद्धति का पालन करना है।